दोस्तों नमस्कार। महंगाई आज सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है। देश में तेल के दाम अब किसी से छुपा नहीं है। पेट्रोल पंप पर जाते हुए हर व्यक्ति वो तस्वीर देखता है जो मोदी जी ने हर पेट्रोल पंप पे लगाई हुई है और वो सवाल पूछता है कि क्या आज क्या कारण है कि कोरोना काल में तेल की इतनी वृद्धि हो रही है, ऊपर से गैस के दाम भी महंगे हो रहे हैं। इसी को लेकर rahul gandhi ने ट्वीट किया है और rahul gandhi ने कहा है कि मोदी माया का ऐसा प्रभाव बस जुमलों का ही गिरा है भाव। उन्होंने एक वीडियो भी बनाया हुआ है, आप आपको समझ में आएगा उस वीडियोग्राफ के ज़रिए कि किस तरह से गैस महंगी हो रही है इस देश में। अब आपको ले चलते हैं 13 जून 2013 को। प्रधानमंत्री narendra modi ने उस वक्त क्या लिखा था, आप स्क्रीन पर पढ़िए। delhi में बैठी कांग्रेस की सरकार महंगाई से त्राहि त्राहि कर रही, गरीब जनता के घाव पर नमक छिड़कने का काम कर रही है। इसके बदले में लोगों ने ट्वीट को चेंज किया और लिखा कि delhi में बैठी भाजपा की सरकार महंगाई से त्राहि त्राहि कर रही, गरीब जनता के घाव पर नमक छिड़कने का काम कर रही है। अब आपको समझना होगा कि इस कोरोना काल में जहां एक मुसीबत है, महामारी की मुसीबत है, और ऐसे समय में लोगों के पास पैसे नहीं हैं, बेरोजगारी का मुद्दा हावी है, महंगाई और चरम सीमा पे बढ़ गई है। इसको पूरी तरह से जानने के लिए आपको ले चलते हैं कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत के पास।
महंगी गैस, महंगा तेल, महंगा है चूल्हा चौका, जनता को ठगने का नहीं छोड़ा है कोई मौका। फिर से डाल दिया है तुमने सबकी जेबों पर डाका, अच्छे दिन का वादा करके देते आए धोखे पर धोखा। यही असलियत है इस सरकार की। और इनका पाखंड इतना ज्यादा है कि मैं वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी जी, जो तब गुजरात के मुख्यमंत्री होते थे, प्रधानमंत्री बनने की मुहिम शुरू कर चुके थे, ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट पर तेरह जून 2013 को मोदी जी का एक ट्वीट है और वो आप सबके साथ साझा करना चाहती हूं। उस ट्वीट में उन्होंने लिखा है, delhi में बैठी कांग्रेस की सरकार महंगाई से त्राही त्राही कर गरीब जनता के घाव पर नमक छिड़कने का काम कर रही है। ये 2013 में भेजने वाले, लिखने वाले मोदी जी ने असलियत में क्या किया, आप लोगों के साथ हम साझा कर देते हैं। थोड़े से फिगर्स भी हैं तो उसको रिपीट करके व्यूअर्स के लिए बताएंगे।
आज जब महंगाई से पूरे देश में त्राहिमाम मचा हुआ है, भारतीयों का बजट बिगड़ चुका है, दो वक्त की रोजी रोटी कमाना मुश्किल हो चुका है, मोदी सरकार की सेहत पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। मंदी से जूझते इस देश पर एक बार फिर से महंगाई का प्रहार किया गया है। रसोई गैस के दाम 25 रुपए बढ़ाकर अब आठ सौ उनसठ दशमलव पांच, ऑलमोस्ट 860 रुपए प्रति सिलेंडर delhi शहर में बिक रहा है। देश के अन्य राज्यों में, अन्य जगहों पर दूरी को देखते हुए ये सिलेंडर के दाम कहीं-कहीं हजार रुपए तक पहुंच चुके हैं। और ये एक या दो बार बढ़ने वाले दाम नहीं है, सात बार में दाम दो सौ पैंसठ रुपए बढ़े हैं। नवंबर 2020 में रसोई गैस का दाम जो था उससे 44% बढ़त हुई है। और यहां बताना जरूरी है कि मई पिछले साल से सरकार ने सब्सिडी देना भी खत्म कर दिया है, इक्का दुक्का रुपए कहीं देते हैं, क्योंकि कंट्रोल्ड प्राइस और मार्केट प्राइस को एक कर दिया है और एक करने की वजह से अब सब्सिडी की कोई गुंजाइश नहीं रह गई है। ये इसलिए ज्यादा अनैतिक है और इसलिए ये ज्यादा आप नमक मिर्चा रगड़ रहे हैं घावों पर, क्योंकि इस समय देश आर्थिक मंदी के दौर से गुजर रहा है, बेरोजगारी से गुजर रहा है, आय सत्तानबे प्रतिशत लोगों की कम हो गई है, बत्तीस लाख नौकरियां एक एक महीने में चली गई हैं। तो ये नमक मिर्च रगड़ना तो है ही, लेकिन ये सरकार के दंभ, अहंकार, उनकी असंवेदनशीलता का इससे बड़ा परिचय और कोई नहीं हो सकता था। और जब सवाल पूछिए तो सात साल में सत्ता में होने के बावजूद दोषारोपण होगा पहले की सरकारों पर, दोषारोपण होगा राज्यों पर, और दोनों दोषारोपण पाखंड मिथ्या फैलाने वाले गलत हैं। मैं एक बात यहां पर पुरजोर तरीके से बोलना चाहती हूं कि दामों में यह वृद्धि केवल वैश्विक वृद्धि का नतीजा नहीं है, क्योंकि अगर सऊदी अरामको का दाम देखा जाए जिससे कि हमारे एलपीजी सिलेंडर का दाम तय होता है, तो वहां पर दाम 611 डॉलर प्रति मैट्रिक टन है। रुपए और डॉलर का एक्सचेंज रेट उनहत्तर रुपए बाईस पैसा है। अगर इन दोनों को मिलाकर देखा जाए तो सिलेंडर इस समय 600 रुपए पर बिकना चाहिए था। तो 600 रुपए पे ना बिककर 860 रुपए पर सिलेंडर क्यों बिक रहा है, यह सवाल बार-बार पूछा जाएगा कि मुनाफाखोरी आम जनता की गला रेत कर, आम जनता की कमर तोड़कर क्यों करी जा रही है। ये डिफरेंस समझना जरूरी है। जो सिलेंडर 600 पे मिल सकता था वो आज 860 रुपए पर और कई जगहों पर हजार रुपए पर बिक रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? मुनाफाखोरी क्यों कर रही है सरकार? इसका सिर्फ एक जवाब है, ये अचानक से अनभिज्ञ होकर अजी हमें पता ही नहीं था, ऐसे नहीं हो रहा है। ये बहुत सोची समझी रणनीति का नतीजा है।
और मैं इसलिए ये कह रही हूं और पूरी जिम्मेदारी से ये कह रही हूं, जब हमारी केंद्र में सरकार थी तो एक लाख सैतालीस हजार करोड़ रुपए की सब्सिडी हम देते थे 2014 तक। उस सब्सिडी को घटाकर बारह हजार रुपए मात्र कर दिया गया है। तो सरकार ने पहले ही मन बना लिया था कि हम कोई भी रियायत, कोई भी राहत नहीं देंगे लोगों को। यह सर्वविदित है कि सरकार ने फ्यूल टैक्स से, ईंधन पे कर से चार लाख तिरपन हजार करोड़ रुपए कमाए हैं, लेकिन उसके बाद भी बजाय राहत देने के, बजाय वसूली कम करने के, आम जनता की जेब पर डाका डाला जा रहा है। एक बात यहां पर बतानी और बोलनी जरूरी है, जब गैस सिलेंडर की बात करो तो सरकार के प्रवक्ता, उनकी ट्रोल आर्मी, उनके मंत्री, खुद प्रधानमंत्री जी सीना ठोकने लगते हैं उज्ज्वला योजना का। अभी एक और नया झुंझुना है कि हमने उज्ज्वला 2.0 लॉन्च करी है। मैं एक सवाल पूछना चाहती हूं सरकार से और प्रधानमंत्री जी से, आप कितने ही मुफ्त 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 कनेक्शन बांटते रहिए, आप कितने ही बड़े सेल्समैन बन जाइए, सेल्समैन ऑफ द ईयर का अवार्ड तो खैर प्रधानमंत्री जी को मिलना ही चाहिए, आप कितने भी ये झुंझुने बांटते रहिए, कितने लोग इस देश में आज ऐसे हैं जो 860 रुपए प्रति सिलेंडर खरीद सकते हैं? 23 करोड़ लोग इस देश में गरीबी की सीमा रेखा के नीचे चले गए हैं। इसमें से कितने लोग 860 रुपए का सिलेंडर खरीद सकते हैं? इसका जवाब सिर्फ मोदी जी दे सकते हैं, क्योंकि ये पाखंड जो होता है ना उज्ज्वला पर, ये बंद होना चाहिए। और इसीलिए ये जो चूल्हा है या जो लकड़ी है, ये प्रतीक है कि आज देश में हो क्या रहा है। याद रखिएगा कि आज तमामों रिपोर्ट ऐसी आई हैं जिसमें पूरी तरह से साफ तौर से लिखा गया है कि कनेक्शन मुफ्त बंटने के बावजूद अधिकांश लोग आज लकड़ी पर, कंडे पर, चूल्हे पर खाना बनाने को मजबूर हैं। तो जो बहते आंसू कभी मोदी जी को दिखते थे, लग रहा है वो भी दिखने बंद हो गए हैं। और फिर अंत में मैं ये जरूर कहूंगी, ठीकरा फोड़ना बंद कर दीजिए। आप डिसाइड कर लीजिए कि आप सात साल से सरकार में हैं या आप विपक्ष में हैं। आपसे जब सवाल पूछा जाता है तो उन्नीस सौ सैंतालीस की बात करते हैं। शुक्र है नेहरू जी की बात नहीं कर दी, यही कहा कि कांग्रेस की वजह से ऐसा हो गया। बहुत बड़ा ढोंग है ये। जिन बॉन्ड्स की आप बात करते हैं, और कल हमारे नेता ने यहां से वो क्लियर किया कि वो, वो भी मिथ्या है। बॉन्ड्स पर आपने वसूली करी है तेईस लाख करोड़ की, और बॉन्ड्स पर खर्चा हुआ है उसका मात्र थ्री परसेंट, मात्र तीन परसेंट, तिहत्तर हजार चार सौ करोड़ रुपए। तो हमारी इस सरकार से मांग है और पुरजोर मांग है कि आर्थिक संकट के इस दौर में जो गैस के दामों पर आपने आग लगा दी है, और ये आपका महिला विरोधी चेहरा दिखाता है, क्योंकि महिलाओं को ही इससे सबसे ज्यादा प्रताड़ित किया जा रहा है। गैस खरीदी नहीं जाती है तो महिलाओं को ही चूल्हा चौका करना पड़ता है, महिलाओं को ही कंडा लकड़ी पर खाना बनाना पड़ता है। तो आप बेकार की ये मिथ्या मत फैलाइए।
महिला विरोधी आपका चेहरा है। सबसे पहले तो महिलाओं के बजट में जो आपने गड़बड़ कर दी है, देशवासियों के बजट में गड़बड़ करी है, उनको राहत लाइए, दामों को कम करिए, परिवारों को इस आपदा के दौर में बचाइए और थोड़ी सी संवेदनशीलता और नैतिकता दिखाइए जो आप पूरी तरह से भूल चुके हैं। इस सरकार का अगर एक लाइन में वर्णन करना हो तो दंभ और अहंकार में चूर होकर, नैतिकता से बहुत परे, देशवासियों से बहुत दूर, आपदा में लोगों के ऊपर और ज्यादा आर्थिक संकट डालने वाली ये एकमात्र ऐसी सरकार होगी जो लोगों की त्राही त्राही को सुन नहीं पा रही है।